वन। सम्राट अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? उत्तर, जेम्स प्रिंसेप टू। महावीर स्वामी ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी? उत्तर, पावापुरी। थ्री। किस विदेशी दूत ने स्वयं को भागवत घोषित किया था? उत्तर, हेलियोडोरस। फोर। वैदिक कालीन लोगों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? उत्तर, तांबा। फाइव। किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? उत्तर, यजुर्वेद। सिक्स। किस व्यक्ति को बिना ताज का बादशाह कहा जाता है? उत्तर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सेवन। हड़प्पा काल में तांबे के रथ की खोज किस स्थान से हुई थी? उत्तर, दैमाबाद, महाराष्ट्र। एट। महावीर स्वामी यति कब कहलाए? उत्तर, घर त्यागने के बाद। नाइन। मोहनजोदड़ो के स्नानागार के पश्चिम में स्थित स्तूप का निर्माण किस काल में किया गया था? उत्तर, कुषाण काल। टेन। हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को सिंध का बाग या मृतकों का टीला कहा गया है? उत्तर, मोहनजोदाड़ो। इलेवन। ऐसा कौन सा प्रथम सूफी संत था जिसने अपने आप को अनलहक घोषित किया था? उत्तर, मंसूर हल्लाज। ट्वेल्व। हिंदुस्तान तलवार के जोर पर जीता गया था, यह कथन किसका है? उत्तर, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। थर्टीन। विष्णु के दस अवतारों की जानकारी का स्रोत किस पुराण में है? उत्तर, मत्स्य पुराण। फोर्टीन। बौद्ध धर्म की किस शाखा में मंत्र, हठयोग एवं तांत्रिक आचारों को प्रधानता दी गई है? उत्तर, वज्रयान। फिफ्टीन। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर, जिसके 56 तक्षित स्तंभ से संगीतमय स्वर निकालते हैं, कहाँ अवस्थित है? उत्तर, हम्पी, कर्नाटक। सिक्सटीन। किस शासक ने चित्तौड़ के कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था? उत्तर, राणा कुंभा। सेवनटीन। इंडिया डिवाइडेड नाम की पुस्तक के लेखक कौन थे? उत्तर, डॉ राजेंद्र प्रसाद। एटीन। शेरशाह के बाद और अकबर से पहले दिल्ली पर राज करने वाले हिंदू राजा का नाम क्या था? उत्तर, हेमू। नाइनटीन। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? उत्तर, श्रेष्ठ या कुलीन। ट्वेंटी। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? उत्तर, चिकित्सा। ट्वेंटी वन। गुप्तकालीन प्रशासन में नगर के मुख्य अधिकारी को क्या कहा जाता था? उत्तर, पुरपाल। ट्वेंटी टू। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? उत्तर, कृष्ण प्रथम। ट्वेंटी थ्री। किस गुप्त सम्राट को विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है? उत्तर, चंद्रगुप्त द्वितीय। ट्वेंटी फोर। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन आईएसआरओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उत्तर, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन आईएसआरओ का मुख्यालय बेंगलुरु, कर्नाटक में स्थित है। 25। ऋग्वेद में उल्लिखित करीब 25 नदियों में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? उत्तर, सरस्वती नदी।